अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है बिलाल रशीद और आपका मेरे यूट्यूब चैनल बिलाल programmer में खुश आमदीद। दोस्तों, आज हम लोग इस लेक्चर में पढ़ेंगे फाइंड State of water. तो दोस्तों, जैसा जिस तरह हम लोगों ने लास्ट लेक्चर में पढ़ा था फाइंड State of temperature, तो एज इट ही हम लोग इस तरह इसी प्रो, प्रोग्राम को डिस्कस करेंगे। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। बहुत सिंपल सा प्रोग्राम है। तो हम लोग यहाँ पर लेते हैं इंट वेरिएबल डिक्लेयर कराएँ, कोई भी आप करवा सकते हैं, मैंने जी करवा दिया। तो यहाँ पर लिखें सी आउट इंटर वैल्यू, तो हम लोग इंटर वैल्यू करें करेंगे। तो सीन से वैल्यू गेट कर ली। तो दोस्तों अब हम लोगों ने इसके अंदर करना क्या है कि अगर जो पानी की जो स्टेट है अगर वो ज़ीरो से कम हो तो वो आइस में हो कन्वर्ट। तो हम लोग यहाँ पर लिखते हैं if Z less than and equal to zero, less than and equal to zero, तो ये हमारे पास क्या हो फिर सी आउट हमारे पास क्या हो फिर ये आइस, क्योंकि ज़ीरो सेंटी क्योंकि ज़ीरो डिग्री पे जो है वो हमारे पास पानी जो है वो आइस में कन्वर्ट हो जाता है। तो हम लोग यहाँ पर लिखेंगे एल्स एल्स इफ, और अगर जो हमारे पास टेम्परेचर है वो हंड्रेड से कम हो तो उसकी स्टेट जो वाटर ही रहे, हंड्रेड से नाइन्टी नाइन से नाइन्टी नाइन से कम हो तो उसकी जो स्टेट है वो सी आउट हम लोग यहाँ लिखते हैं वाटर। तो अब ये देखिएगा दोस्तों, जो हमारे पास वैल्यू इंटर की जाएगी अगर वो वैल्यू ज़ीरो से कम होगी, अगर वो वैल्यू ज़ीरो से कम होगी तो हमारे पास जो है वो आइस डिस्प्ले होगा स्क्रीन पर आउटपुट में। तो अगर वैल्यू जो है वो 99 से कम होगी लेकिन 100 से 100 के 100 से भी कम, 99 से लेकर सॉरी ज़ीरो तक, 99 से लेकर ज़ीरो तक वैल्यू होगी तो हमारे पास क्या स्टेट होगी, क्या स्टेट होगी वाटर, वाटर की, तो वाटर का वाटर ही रहेगा। तो मज़ीद से करते हैं आगे, एल्स इफ, अगर, अगर दोस्तों हंड्रेड हंड्रेड से अगर ज़्यादा हो, ये देखिएगा, मैं आपको अभी बताता हूँ इस बारे में। स्टीम अगर ये देखिएगा, अगर 99 से कम हो 99 से कम हो तो हमारे पास वाटर। अगर z की वैल्यू जो हम लोग इंटर करेंगे अगर वो थाउजेंड हंड्रेड से अबव हो जाए तो वो स्टीम में होगी। अगर वैल्यू जो हम लोग इंटर करेंगे z की, अगर वो ज़ीरो से कम हो जाएगी तो आइस डिस्प्ले होगा हमें। अगर वो 99 से कम है, कुछ भी है वो 99 से, तो हमारे पास क्या आएगी स्टेट वाटर। अगर z की वैल्यू हम लोग इंटर करेंगे, अगर वो 100 से अबव हुई तो क्या आ जाएगा हमारे पास स्क्रीन पर डिस्प्ले होके स्टीम। तो नेक्स्ट चलते हैं दोस्तों, यहाँ पर हम लिखेंगे एल्स एल सी आउट। तो हम लोग यहाँ पर लिखेंगे इनपुट इनवैलिड। तो इसे एग्जीक्यूट करते हैं। अब ये देखिएगा, इसके अंदर अगर वैल्यू दे दें ज़ीरो तो हमें हमारे पास क्या आ गया आइस। तो फिर से इसे एग्जीक्यूट करते हैं। तो अगर माइनस माइनस फाइव कर दें तो आइस। दोस्तों मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था कि इसके बारे में डिस्कशन जो है, माइनस की वैल्यू अगर इंटर करें तो हमारे पास जो है वो कूल्ड वेदर या आइस में आनी चाहिए। तो ये देखिएगा इस प्रोग्राम में, इस लेक्चर में हम लोगों ने ये भी डिस्कस कर लिया। तो अभी अब हम लोगों ने क्या लिखना है, अब हमने चेक करना है कि ये वाटर वाली जो स्टेटमेंट है ये ठीक है या नहीं, यानी कि 99 से हम लोग कम वैल्यू लिखनी है। क्या लिखें, कुछ भी लिख दें, 45 लिख दी तो वाटर condition, कुछ और लिख दें हम लोग 88 लिख देंगे तो वाटर, क्योंकि ये 99 से कम है ना, हमें condition ही ऐसी लगाई है कि 99 से कम हो तो ये हमारे पास वाटर वाटर में वाटर condition की डिस्प्ले हो। तो अगर दोस्तों हम लोग 100 से अबव जाएं तो हमारे पास क्या आएगा स्टीम, क्योंकि हम लोगों ने condition भी इसी की ऐसे ही लगाई है। तो फिर से इसे एग्जीक्यूट करके देते हैं।
अगर मैं यहाँ पे थाउजेंड दे दूँगा तो ये मेरे पास फिर भी स्टीम ही आएगा। तो दोस्तों इस तरह से आप लोग मज़ीद इसके अंदर और एडिंग भी कर सकते हैं, यानी कि अगर आप स्टेप बाय स्टेप जाना चाहते हैं, पहले जो है वो वाटर, फिर स्टीम, अगर नॉर्मल वाटर, कोल्ड वाटर, कुछ भी यहाँ पे स्टेटमेंट लिखते जाएं, कुछ वैल्यू यहाँ पे चेंज करते जाएं, तो ये जो सिंपली से आसान तरीके से आपके जो है ये प्रोग्राम और जो है वो बनते जाएंगे। तो दोस्तों जब तक आप लोग अच्छे तरीके से बेसिक programming नहीं करेंगे तो आप लोग जो हैं वो सॉफ्टवेयर नहीं बना सकेंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो अच्छी लगे तो लाइक्स कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा, तो चैनल मेरे को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो अपना ख्याल रखिएगा, मुझे दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।